नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल himbhoomijobs में। तो दोस्तों, आज जो हम नोटिफिकेशन लेके आए हैं वो आपकी Indian Institute of Banking Personnel Selection की, जिसमें कि आपकी हिमाचल प्रदेश की भी वैकेंसी है अलग से। तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करेंगे डिटेल में और इसके साथ साथ चर्चा करेंगे आप इस एग्जाम की तैयारी कैसे करेंगे, कितने फेसेस में एग्जाम होगा, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो अगर आपने अभी तक अपना चैनल हिमभूमि जॉब सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर जानकारी समय से मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इसमें जो वैकेंसीज आई हैं वो officer scale class one, class two, class three और group B, office assistant multipurpose, ये वैकेंसीज हैं। लेकिन हम इसमें वीडियो में जो बात करेंगे वो ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ की बात करेंगे, जिसमें कि बहुत अच्छी वैकेंसीज हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो टोटल आपकी ऑफिस असिस्टेंट की चार हज़ार चार सौ तिरासी वैकेंसीज है। ऑल इंडिया लेवल पे ये वैकेंसी रहेगी। इसमें आप देख सकते हैं कि आपके जो आर आर बीज हैं, रीजनल रूरल बैंक्स, वो आपके हिमाचल प्रदेश ग्रामीण बैंक जो है उसमें मंडी हिमाचल प्रदेश, और लैंग्वेज जो आपकी रहेगी वो रहेगी हिंदी। तो आगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आपके पास सिंपल ग्रेजुएशन होनी चाहिए किसी भी फील्ड में, नेशनैलिटी में आप इंडियन होने चाहिए। और इसमें बात करें कि जो आपकी ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ एज जो रहेगी वो अठारह साल से लेकर अट्ठाईस साल तक आपकी एज लिमिट मांगी गई है। और जो मैक्सिमम एज रिलैक्सेशन दी जाती है वो अदर कैटेगरीज के लिए यहाँ दी गई है, पाँच साल आपकी एस सी एस टी के लिए, अदर बैकवर्ड के लिए तीन साल और पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी दस साल। एक्स सर्विस मैन है तो आपकी तीन साल प्लस आठ साल होने चाहिए डिसेबल एक्स सर्विस मैन आपकी ड्यूटी से। और उसके बाद विडो डिवोर्स्ड इनके लिए आप देख सकते हैं यहाँ फोर्टी जो एस सी एस टी हैं उन तक दी गई है। और पर्सन इफेक्टेड बाय 1984 राइट्स उनके लिए पाँच साल की अलग से सिलेक्शन दी गई है। इसके बाद अगली जो चर्चा करेंगे वो करेंगे हम इसके एग्ज़ाम पैटर्न की और इसकी जो फ़ीस रहेगी उसके बारे में। तो जो मतलब आपका इसका एग्ज़ाम पैटर्न रहेगा वो आपका टू फेजेस में रहेगा। पहले आपका होगा प्रीलिमिनरी और दूसरा होगा मेंस। तो इसमें ऑफिस असिस्टेंट की जो बैचलर डिग्री मांगी गई है और आपकी प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए लोकल लैंग्वेज, तो आपकी लोकल लैंग्वेज हिंदी है उसमें। और डिज़ायरेबल जो है वर्किंग नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, आप जिस भी एरिया से करेंगे उसकी रीजनल लैंग्वेज आपको आनी चाहिए। और इसके बाद अगली बात करें कि आपकी जो एग्जामिनेशन की पैटर्न है तो आपका जो प्रीलिमिनरी होगा उसमें दो टेस्ट होंगे आपके, दो सब्जेक्ट के, पहला होगा रीजनिंग, दूसरा न्यूमेरिकल एबिलिटी। तो नंबर ऑफ क्वेश्चन फोर्टी फोर्टी आएंगे, मैक्सिमम मार्क्स जो रहेंगे वो भी आपके टोटल एट्टी रहेंगे और टाइम रहेगा आपका फोर्टी फाइव मिनट्स। उसके बाद अगली चर्चा करें जो मेंस आपका एग्ज़ाम होगा उसमें आपकी रीजनिंग भी आएगी, कंप्यूटर भी आएगा, जी ए जी के जनरल अवेयरनेस भी आएगी और न्यूमेरिकल एबिलिटी। लेकिन इसमें आपको एक चॉइस दी जाएगी इंग्लिश और हिंदी में कि आप इंग्लिश में देना चाहेंगे, इंग्लिश का होगा और एक हिंदी का, तो इसमें से आपको एक सेलेक्ट करना होगा और आपका टू हंड्रेड मार्क्स का होगा दो घंटे का। और इसके साथ चर्चा करें आगे जो आपका वर्जन ऑफ जो टेस्ट होंगे वो हिमाचल प्रदेश में आपका इंग्लिश एंड हिंदी यहाँ दिया गया है, आप अपने रीजन वाइज यहाँ चेक कर सकते हैं। उसके बाद चर्चा करेंगे जो आपका अगला इसका फेज़ होगा एग्जामिनेशन सेंटर, तो आप टेंशन ना लें, आपका जो एग्ज़ाम होगा वो आपके रीजन में हो जाएगा।
इसके साथ साथ आगे चर्चा करें जो आपकी डेट्स रहेंगी एग्ज़ाम फिल करने की, वो आपकी सात जून से सताईस जून है और आपका जो प्रीलिमिनरी एग्ज़ाम है वो अगस्त मंथ में हो जाएगा और जो मेंस होगा वो आपका सितंबर और अक्टूबर में होगा। तो यहाँ बताया गया है कि आप जब अप्लाई करेंगे तो फोटोग्राफ के आपकी फेस क्या होनी चाहिए, 4.5 सेंटीमीटर से लेके 3.5 सेंटीमीटर, कैपिटल लेटर सिग्नेचर नहीं अलाउ किए जाएंगे और जो फीस रहेगी वो 850 रहेगी आपकी और अदर कैटेगरीज के लिए 175। और ये जो रहेगा आपका ऑनलाइन मोड में रहेगा सीबीटी, जो कि रहता है आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन। अब बात करेंगे टोटल हम वैकेंसीज़ की। यहाँ पे आपका दिया गया है कि जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो सात जून से सताईस जून तक चलेगी। पेमेंट जो रहेगी वो आपकी सात जून से सताईस जून। कॉल लेटर प्रीलिमिनरी एग्जाम के लिए नौ जुलाई से डाउनलोड कर सकते हैं और जो आपका प्रीलिमिनरी एग्ज़ाम है अगस्त दो हज़ार बाईस में होगा और उसके बाद जो मेंस है वो आपका अक्टूबर फर्स्ट वीक तक हो सकता है। और इसके बाद अब वैकेंसीज़ की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं अपना रीजन की वैकेंसीज़। जैसे हम हिमाचल प्रदेश की बात कर लें तो हिमाचल प्रदेश ग्रामीण बैंक की आपकी टोटल वन वन नाइन वैकेंसीज हैं। जनरल के लिए फोर्टी एट, ई डब्ल्यू एस के लिए ट्वेल्व, ई ओ बी सी के लिए थर्टी टू, एस टी के लिए नाइन और एस सी के लिए एटीन वैकेंसीज़ हैं। तो बहुत अच्छी वैकेंसीज़ हैं, इस फॉर्म के लिए आप ज़रूर अप्लाई करें। और इसी के साथ आगे जो चर्चा करेंगे वो करेंगे हम अदर जो इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो ये था इसका फुल फुल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो आप इसके लिए अवश्य अप्लाई करें और अगर आपको इससे जुड़ी हुई कोई भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स से हमसे पूछ सकते हैं। तो और इसके साथ साथ अब बात करेंगे जो HPSSC द्वारा आज वेटिंग पैनल में से लिस्ट निकाली गई है जेई सिविल की, पोस्ट कोड सिक्स नाइन फाइव, जो कि बहुत पहले हुआ था ये एग्ज़ाम, लेकिन इसके वेटिंग पैनल में से एक कैंडिडेट को यहाँ सिलेक्शन दी गई है HP पी डब्ल्यू डी में। प्रवीण चौहान नाम है इनका और इनका रोल नंबर और इनके मार्क्स यहाँ दिए गए हैं। और अगली जो नोटिफिकेशन है वो पेट्रोल पंप अटेंडेंट की, जो कि पोस्ट कोड एट सेवन सेवन की वेटिंग पैनल में से इनको सिलेक्शन दी गई है, जिनके नाम रोल नंबर यहाँ दिए गए हैं। तो ऐसी अपडेट्स के लिए अपना चैनल हिमभूमि job सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।